Guys, welcome to the new lecture of code practice. और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Exception Handling in camel. तो हमारे पास बहुत सारे सिनेरियो बनते हैं कि अगर कोई एक्सेप्शन आ जाए हमारे जो फ्लो में, तो हम एक्सेप्शंस को कैसे कैच कर सकते हैं, उनको कैसे हैंडल कर सकते हैं, राइट। तो उसके लिए लेट से हमारे पास ये हमारा मेन राउट है जो हमने लास्ट लेक्चर में देखा था Apache Camel का, राइट। और ये हमारे सबसेक्वेंट राउट्स है multicast one, multicast two and multicast three route, right. तो अभी अगर हम देखें तो it's kind of parent route जिसके अंदर से हमारे चाइल्ड राउट फ्लो होंगे, राइट, ट्रिगर होंगे बेसिकली। तो अगर मैं मेरे किसी चाइल्ड राउट में एक्सेप्शन आता है तो हम उसको कैसे चेक कर सकते हैं। तो लेट से मैं यहाँ से एक एक्सेप्शन थ्रो करता हूँ, throw new null pointer exception, right. अब अगर मैं यहाँ पे स्ट्रिंग दे देता हूँ exception thrown from route one, right. अब मैं क्या करता हूँ, मैं मेरी एप्लीकेशन को स्टार्ट करता हूँ और हम देखते हैं कि हमें क्या मिलता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमें एक एक्सेप्शन आया मल्टीकास्ट राउट वन में और हमें एक्सेप्शन मिला और उसकी ये सारी जो मैसेज हिस्ट्री होती है, जो स्टैक ट्रेस है, वो हमें मिल गया, राइट। और टू और थ्री हमारे एग्जीक्यूट हुए और हमें यहाँ पर एक्सेप्शन मिल गया। अब आती है कि हम इसको हैंडल कैसे कर सकते हैं कि ये हमें एक्सेप्शन ना मिले तो हम क्या करें। तो यहाँ पर हमारे पास एक ऑन एक्सेप्शन ब्लॉक होता है जिसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, अगर हमारा कोई पेरेंट एक्सेप्शन है कि हमें पता नहीं है कि हमारा कोड में कौन सा एक्सेप्शन है, तो हम क्या कर सकते हैं, इस टाइप का एक्सेप्शन गेट कर सकते हैं जो कि होगा मेन जेनरिक वन, राइट। और अगर हमें पता है नो ऑन एक्सेप्शन, तो हम एक स्पेसिफिक कि मेरे कोड में से नल पॉइंटर एक्सेप्शन ही आ रहा है तो मैं नल पॉइंटर को भी यहाँ पर डिफाइन कर सकता हूँ और उसकी हैंडलिंग कर सकता हूँ। Received null pointer exception, receive null pointer exception in the code, right? And here I can see received gen generic exception, right? तो अब हम करते हैं, हम इस फ्लो को चलाते हैं और हम देखते हैं कि अब हमें क्या मिलता है। मैं इस एप्लीकेशन को दोबारा स्टार्ट करूँगा।
तो ये हमारी एप्लीकेशन स्टार्ट हुई, हमें सेम चीज़ मिली। अब हम देखते हैं कि हमारा if you see receive null pointer exception in the code, तो जो हमने नल पॉइंटर एक्सेप्शन, जो हमने डेडिकेटेड एक्सेप्शन थ्रो किया वही हमारा गेट हुआ और हमारा ये वाला ब्लॉक ही चला। अगर मैं इसको कमेंट कर देता हूँ और अब मैं अगर इसको चलाता हूँ तो क्या होगा, तो अगर हम देखें तो हमें क्या मिला, receive generic exception in the code. तो आप ये कोड ब्लॉक यूज़ कर सकते हैं अगर आपको आपके कोड को आपको पता नहीं है कि मेरा कोड में से कौन सा एक्सेप्शन थ्रो हो सकता है, तो इन दोज केसेस और किसी रन टाइम एक्सेप्शन जो कि आपके आपसे मिस हो गया तो उसको हैंडल करने के लिए आप इस क्लास को यूज़ कर सकते हैं, राइट। अब हमारे पास दूसरी बात आती है कि अगर अब हमें बेसिकली हम इस ऑन एक्सेप्शन को कैसे यूज़ कर सकते हैं, राइट। अब अगर हम देखें तो यहाँ पर एक हमें प्रोसेस मिलता है, राइट। तो यहाँ पर हम कोई भी प्रोसेसर दे सकते हैं जिससे हमें क्या होगा, पूरा एक्सचेंज ऑब्जेक्ट अवेलेबल होगा। तो अगर मैं कोई भी यहाँ पर, अगर मैं इस प्रॉपर्टी को गेट प्रिंट करवाना चाहूँ तो मैं यहाँ पर उसको प्रिंट करवा सकता हूँ using this printing in exception block. तो हमारे पास ये भी सॉल्यूशन है कि अगर हम एक्सेप्शन आ रहा है और हम एक्सचेंज की कुछ प्रॉपर्टीज़ या हेडर्स या बॉडी को यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी हम इनको यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं अब इस कमांड को देखूँ तो printing in exception block code practice जो हमारी हेडर की वैल्यू है, मतलब हमें पूरा का पूरा एक्सचेंज यहाँ पर अवेलेबल है, राइट। तो इसका मतलब क्या है कि अगर मैं कोई डी एल क्यू हैंडलिंग कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि मेरा कोई एक्सेप्शन आ रहा है तो एक्सेप्शन आने पर वो एक्सेप्शन मेरा डी एल क्यू में लैंड हो जाए, तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ से उस डी एल क्यू क्लास को मैं ऑटो वायर्ड करके और उसका जो मेथड है यहाँ पर एग्जीक्यूट कर सकता हूँ, उसमें एक्सचेंज ऑब्जेक्ट पास करके मेरे जो ओरिजिनल मैसेज है, जो मेरे पास मैसेज आया है, मैं उसको क्यू में भेज सकता हूँ डी एल क्यू में, राइट। तो मेरे लिए वो प्रोविज़न भी मुझे यहाँ पर मिल जाएगा। अब दूसरी बात आती है कि मैं चाहता हूँ कि व्हेन जब मैं इस एक्सेप्शन को प्रोसेस कर रहा हूँ तो मैं चाहता हूँ कि ये रीट्राई हो, राइट। मैं चाहता हूँ इसको मैं रीट्राई करूँ, तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पर अगर आप देखें तो रीट्राई डिले, तो ये होता है रीट्राई डिले कि आप जब रीट्राई कर रहे हो तो जनरली अगर हम रीट्राई क्यों करते हैं किसी एप्लीकेशन के लिए, लेट से मैं किसी अदर Microservice को कॉल कर रहा हूँ और वो स्लो है अपने रिस्पॉन्स में, राइट, मुझे लेट से पाँच सेकंड में नहीं मिला रिस्पॉन्स, तो हम क्या करेंगे, हम रीट्राई कर लेंगे। अगर हमें कोई और तरह का एक्सेप्शन आया, फाइव हंड्रेड एक्सेप्शन आया, तो हम जनरली रीट्राई करते हैं ताकि अगर मैं नेक्स्ट टाइम ट्राई करूँ तो मुझे वो चीज़ डेटा मिल जाएगा। तो वो रीट्राई डिले है कि आप कितनी सेकंड्स के बाद डिले कर, रीट्राई करना चाहते हो, और मैक्सिमम रीडिलीवरीज है कि आप कितने अटेम्प्ट्स, कितनी बार रीट्राई करना चाहते हो, पाँच बार, दस बार, कितनी बार। तो लेट से मैंने दिया कि जो मेरा रीट्राई डिले है वो है वन सेकेंड और मैं मैक्सिमम फाइव टाइम्स रीट्राई करना चाहता हूँ। तो ये जो कोड ब्लॉक है ये उसके बाद ही रीट्राई होगा, राइट, ये उसके बाद ही चलेगा जब मैं इस चीज़ को, ये मेरा रीट्राई हो जाएगा। अब इसको हम देखते हैं कि ये हुआ भी या नहीं, राइट। अब मैं इसको दोबारा रन करता हूँ तो ये जो हमारा कोड ब्लॉक है ये फाइव टाइम्स ये ट्राई करेगा सेम कोड ब्लॉक को एग्जीक्यूट करने की, क्या पता ये पास हो जाए। बट अगर ये नहीं होता है, इफ़ यू सी मुझे CodePractice मिल रहा है और ये बार बार रीट्राई कर रहा है, लेकिन उसके बाद एक्सेप्शन। अब मैं यहाँ पर अगर मैं एक स्ट्रिंग अटैच कर देता हूँ राउट वन, ताकि आप लोगों को थोड़ा सा और अच्छे से क्लियर हो कि हमारा यही कोड ब्लॉक चला है। तो तीन चार पाँच, राइट। और उसके बाद हमें क्या मिला, अगर आप देखो यहाँ पर जो एक्सेप्शन ट्रेसेस हैं वो हमें बता रहे हैं कि आपने कितनी बार रीट्राई किया और हमें ये एग्जीक्यूट हुआ, और उसके बाद उसने नल पॉइंटर एक्सेप्शन हमें एक ही बार, मतलब एक बार नहीं थ्रो किया बार बार, लेकिन वो हर बार उसी में रिजल्ट हुआ। और ये जो कोड है, ये जो लाइन है रिसीव्ड, ये एक ही बार एग्जीक्यूट हुई। मतलब जैसे ये रीट्राई डिलीवरी और मैक्सिमम रीडिलीवरीज देखता है तो ये डायरेक्ट इस पे पहुंच जाता है, राइट। अब, अब बात आती है कि हम और क्या कर सकते हैं इसमें, राइट। अब अगर आप चाहते हो कि आपको ये मैसेज हिस्ट्री ना दिखे इस टाइप की, आप इनको अवॉइड कर करना चाहते हो इतने ज़्यादा स्टैक ट्रेसेस को, राइट, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर डॉट हैंडल ट्रू यूज़ कर सकते हो। अब अगर मैं इसको रीरन करूँ तो लेट्स सी अब हमें क्या मिलेगा। Route one, route one code practice, और अगर अब आप देखो तो हमें जितने भी वो स्टैक ट्रेसेस थे वो सब कुछ अवॉइड हो गए हैं। इसका मतलब हैंडल का मतलब क्या हुआ, हम बोल रहे हैं कि हमें पता है ये एक्सेप्शन आया और हमने इसको हैंडल कर लिया अपने तरीके से, हमें कोई स्टैक ट्रेस नहीं चाहिए क्योंकि हमें पता है कि किस लाइन से आया होगा और हमने उसके लिए उसको प्रोसेस कर लिया है, राइट। अब, अब दूसरी बात आती है कि मेरे पास ये चीज़ आ गई, लेकिन अब मैं चाहता हूँ कि मैं ये जो एक्सेप्शंस मैंने यहाँ पर, अब मेरे पास तीन, तीन राउट्स है, राइट, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरे पास एक सेंट्रलाइज्ड वे हो जहाँ पर मैं एक्सेप्शंस को हैंडल कर सकूँ, ना कि यहाँ। तो इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हम लेट्स से मैं इसको हटा दूँ, अब मैं यहाँ पर हैंडल करना चाहता हूँ, सॉरी मैं यहाँ पर बाहर कर रहा हूँ, सॉरी मैं यहाँ पर ऑन एक्सेप्शन ब्लॉक ऐड करूँगा और मैंने यहाँ पर बोला null point exception dot class and यहाँ से हम क्या करेंगे, हम्म, मैं इसको भी एक बार अनेबल रखता हूँ, मैं आपको एक केस बताऊंगा मैंने क्यों किया ये। इन मेन राउट, राइट। अब अगर हम देखें तो मैंने यहाँ भी नल पॉइंटर रखा है और यहाँ भी, तो क्या इसे ये गेट करेगा या ये एक्सेप्शन इसमें एग्जीक्यूट होगा, हम इसको देखते हैं। अगर ये यहाँ पर आएगा तो हमारे पास लॉग प्रिंट होगा, receive null point exception in the code in the main route and received null. अगर ये यहाँ पर मल्टीकास्ट वन में आएगा तो ये यहाँ पर आएगा, ठीक है, इन मल्टीकास्ट राउट वन। तो अब हम देखते हैं कि हमारा ये एक्सेप्शन ब्लॉक में एक्सेप्शन आएगा या फिर इस एक्सेप्शन ब्लॉक में, राइट। अब मैं इस एप्लीकेशन को स्टार्ट करता हूँ। तो अगर हम देखें तो हमारा जो एक्सेप्शन है वो राउट वन में ही रहा है, यहीं पर ही कैच हो गया। इसका मतलब क्या है, जो भी हमारे राउट लेवल पे एक्सेप्शंस आते हैं वो अगर हमने यहाँ पर Exception Handling की है तो वो राउट स्पेसिफिक ही रहते हैं, वो अपने पेरेंट राउट में नहीं जाते। तो इसका मतलब वो इंडिविजुअली उसी राउट में हैंडल हो रहे हैं। लेकिन हमारे पास कई बार हमें चाहिए कि हम एक सेंट्रलाइज लॉगिंग रहते हैं कि हम एक्स, आ, रा-, एक्स इन चाइल्ड राउट्स पे हैंडल करने की बजाय मैं पेरेंट राउट पे हैंडलिंग चाहता हूँ मेरे एक्सेप्शंस की, राइट। मैं चाहता हूँ कि एक ही जगह पे मेरी हैंडलिंग हो जाए, चाहे यहाँ पर कोई एक्सेप्शन आए, चाहे इसमें कोई एक्सेप्शन आए या इसमें कोई एक्सेप्शन आए, राइट। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, तो मैं क्या करूँगा, मल्टीकास्ट राउट वन में मैं यहाँ पे एक एरर हैंडलर है और मैं यहाँ पे यूज़ कर लूँगा नो एरर हैंडलर। तो ये अपाचे कॉन्टेक्स्ट को बताएगा कि मैं कोई एक्सेप्शन हैंडल नहीं करूँगा, अगर कोई भी एक्सेप्शन आ रहा है तो मेरे से पहले जो भी पेरेंट राउट है उसको आप थ्रो कर दो। तो अब हम क्या करेंगे, अब मैं इसको रन करूँगा और हमारे पास ये प्रिंट होना चाहिए, मतलब ये एक्सेप्शन इसमें कैच हो रहा है इस पेरेंट राउट में। और इस बार क्योंकि वो एक्सेप्शन ब्लॉक वहाँ पर नहीं है तो वो रीट्राई नहीं करेगा और ये receive null point exception in the code in main route, तो मेन राउट था जो पेरेंट राउट था वहाँ पर वो चीज़ गेट हो गया है। तो ऐसे हम इन एक्सेप्शंस को गेट कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर देखें तो ये camel का नो एरर हैंडलर भी है जो यहाँ पर यूज़ हो रहा है, इसलिए इसने पेरेंट राउट पे इस एक्सेप्शन को थ्रो किया है। सो आई होप गाइस आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो do like and share my channel and see you in the next lecture.